प्रणाम जी।
जी प्रणाम प्रणाम।
मुझे मेरे शरीर में गांठे हैं, पूरे शरीर में।
पूरे शरीर में क्या है?
गांठे गांठे शरीर में जगह जगह गांठे हैं।
गांठें हैं, गांठें। जी जी।
हाँ हाँ गांठे हैं जी।
तो ये उसमें कोई बहुत दुखतादित तो नहीं है ना? हाथ पैर पूरे पेट पीठ आदि में पूरे शरीर में थोड़ी थोड़ी है।
हाँ पूरे शरीर में थोड़ी थोड़ी है गुरुजी।
इसको अंग्रेजी में लाइपोमा बोलते हैं, हमारे संस्कृत में इसको अर्बुद बोलते हैं, सामान्य संस्कृत में इसको ग्रंथि या गांठ बोल देते हैं। इसके लिए मेरे पास में पिछले 25 वर्षों से जो अनुभव है, कलकत्ता में जब मेरा एक शिविर चल रहा था तो मैंने वहां देखा एक आदमी पहली बार मेरे पास आए कि स्वामी जी मेरे शरीर में सैकड़ों गांठें थी, मैंने रोज कपालभाति किया आपके कहने के अनुसार आधा आधा एक एक घंटे तक, और मेरी गांठें खत्म हो गई। उसके बाद मैंने ये प्रयोग और बहुत लोगों पर किया और मैंने पाया सुबह 2 ग्राम हल्दी ले लो, काचनार गुग्गुल 2-2 गोली, वृद्धि बाधिका वटी 2-2 गोली, ये 4 गोली होगी। काचनार गुग्गुल वृद्धि बाधिका वटी, काचनार का क्वाथ भी पिला देते हैं ज्यादा गांठें होती हैं तो। और बहुत ही ज्यादा गांठें हैं तो शिला सिंदूर 4 ग्राम, प्रवाल पिष्टी या प्रवाल पंचामृत 10 ग्राम, गोदंती 10 ग्राम। अब ये पाउडर मिला करके सब माने शिला सिंदूर इसमें बहुत बड़ा काम करता है। AYURVEda में रस रसायन वटी पाक चूर्ण अवलेह अलग अलग प्रकार की जो चिकित्सा में ये, ये रस चिकित्सा, इसमें रसायन चिकित्सा। रसमाणिक्य 4 ग्राम, प्रवाल पंचामृत 10 ग्राम ले लो, गोदंती 10 ग्राम ले लो, इसको मिला करके 60 पुड़िया बना लो। सुबह शाम एक एक पुड़िया खाली पेट, और ये गोली बताई थी गोली, और कपालभाति ज्यादा करें। कपालभाति से जो कितने जैसे क्या होता है किसी के शरीर में तो एक दो जगह से गांठें निकाल दी फिर दूसरी हो जाती है, बॉडी में गांठ बनने वाली टेंडेंसी हो जाती है, फैट सेल्स डिपॉजिट हो जाते हैं, फिर एक और गांठ होती है उसको जो है मैलिग्नेंट ट्यूमर बोलते हैं, ये बेनाइन ट्यूमर होती है, फिर टीबी वाली भी गांठ होती है, कैसी भी गांठ हो वो घुल जाती है। जो बताया उसका पूरा प्रयोग करना, घी कम खाना थोड़ा, क्योंकि पहले फैट डिपॉजिट हो रहा है तो एक बार बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाए, बॉडी की टेंडेंसी ठीक हो जाए कपालभाति से, बाद में आप वो भी खा सकते हैं।